हरे कृष्णा, राधे राधे। आज की इस वीडियो में मैं आपको वैशाख मास में पीपल सींचने की कहानी सुनाने जा रही हूँ। वैशाख मास में पीपल सींचने की इस कहानी को जो कोई भी सुनता है, उसके घर में अन्न धन के भंडारे भर जाते हैं। उसके घर से सभी दरिद्रता दूर हो जाती है, उसके सारे संकट दूर हो जाते हैं। भगवान की कृपा से उसकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। तो आइए सुनते हैं वैशाख महीने के पीपल सींचने की कहानी। बहुत समय पहले की बात है, किसी गांव में एक बनिया अपनी पत्नी और दो बेटों दो बहुओं के साथ रहता था। उस बनिए का नियम था कि वह रोज गंगा स्नान करता, गंगा जी में जाता, स्नान करता, सूर्य भगवान को अर्घ्य देता, वापस लौटता तो शालिग्राम भगवान की पूजा करता, पीपल में जल देता। बहुत ही धार्मिक प्रवृत्ति का था, सभी की मदद करता, बहुत पूजा पाठ करता। एक बार की बात है, जब वैशाख का महीना शुरू होने वाला था तब उसकी तबीयत खराब रहने लगी। उसने अपनी पत्नी से कहा, देखो भगवान, कितना पवित्र महीना वैशाख का महीना शुरू होने वाला है और मेरी तबीयत खराब है। मुझे लगता है कि मेरा गंगा स्नान का नियम भी टूट जाएगा और मैं वैशाख स्नान भी नहीं कर पाऊंगा। जबकि मैंने सोचा था कि इस बार मैं और तुम दोनों जोड़े से वैशाख स्नान करेंगे। तब उसकी पत्नी ने उसे समझाते हुए कहा कि आप परेशान मत हो, भगवान की दया से हमारे तो दो दो बेटे हैं, हम अपने बेटों से कह देंगे तो वो आपके गंगा स्नान का प्रबंध भी कर देंगे। अपनी पत्नी की बातें सुनकर उसे कुछ तसल्ली हुई। उसने अपने दोनों बेटों को बुलाया। पहले बड़े बेटे से कहा, तब बड़ा बेटा बहू ने मना कर दिया। बहू कहने लगी, माँ जी आपको तो पता है मुझे कितने घर के काम होते हैं, बच्चों को स्कूल भी भेजना होता है, मुझसे ये सब काम नहीं हो पाएगा। अगर मैं इन सब कामों में लग गई तो घर का काम कौन करेगा। अब उसने अपने छोटे बेटे से कहा। तब छोटा बेटा और छोटी बहू तैयार हो गए और कहने लगे, माँ पिताजी आप चिंता मत करो, हम आपके लिए गंगा स्नान का प्रबंध भी घर पर ही कर देंगे और तब आप पूजा कर लिया करना। अपने बेटा बहू की बात सुनकर वह बहुत प्रसन्न हुआ। जब वैशाख का महीना शुरू हुआ तब उसके छोटा बेटा बहू गंगा नदी के तट पर जाते और वहां से अपने माता पिता के लिए नहाने का पानी लेकर आते। दोनों घर पर ही गंगा स्नान कर लेते, फिर पूजा पाठ करते, वैशाख महात्म की कथा सुनते, बड़ पीपल को सींचते, सूर्य भगवान को अर्घ्य देते, शालिग्राम भगवान की पूजा करते, तुलसी जी की पूजा करते। इस तरह करते करते उन लोगों को पूरा महीना बीत गया। जब छोटा बेटा बहू उन दोनों के लिए गंगा जल लेने जाते तो स्वयं भी गंगा जी में स्नान कर लेते। इस तरह उनके साथ साथ उनके बेटा बहू ने भी वैशाख का स्नान किया।
बहू भी अपनी सास के साथ साथ पीपल देवता की पूजा करती। जैसे जैसे सास पीपल देवता में जल चढ़ाती, वैसे ही बहू चढ़ाती। जैसे सास पीपल देवता की परिक्रमा करती, वैसे ही बहू भी करती। इस तरह करते करते बहू ने भी सास की तरह ही पीपल देवता की पूरे महीने पूजा की। पीपल देवता बहू के ऊपर भी प्रसन्न हो गए। जब वैशाख की पूर्णिमा आई, तब सास ने बहू से कहा, बहू, देखो, हमने अब पूरे महीने का स्नान किया है, तब हमें इसका उद्यापन करना है और उद्यापन के लिए हमें एक ब्राह्मण ब्राह्मणी को जोड़े से भोजन कराना होगा। जाओ, तुम ब्राह्मण ब्राह्मणी को घर बुला लाओ, हम उन्हें भोजन करा देंगे तो हमारा वैशाख स्नान पूर्ण हो जाएगा। अब बहू ब्राह्मण ब्राह्मणी ढूँढने चल दी, लेकिन पूरे गांव में ढूंढ लिया, कोई ब्राह्मण ब्राह्मणी उसे नहीं मिले। बेचारी बहुत दुखी हुई। सोचने लगी, जब तक ब्राह्मण ब्राह्मणी नहीं जिमा लेंगी तब तक सासू जी भोजन भी नहीं करेंगी, उनकी तबीयत खराब हो जाएगी। बेचारी बहुत दुखी थी, सोचती आ रही थी, मन ही मन पीपल भगवान से प्रार्थना कर रही थी, हे पीपल देव, अगर मेरी सास ने सच्चे मन से आपकी पूजा की है, सच्चे मन से वैशाख मास नहाया है, तो उनके लिए ब्राह्मण ब्राह्मणी मुझे मिल जाएं। इस तरह पीपल भगवान से प्रार्थना करते करते बहू चलती जा रही थी। थोड़ी देर आगे चली तो उसने देखा पेड़ की छाया में एक बूढ़ा और एक बुढ़िया बैठे थे। उनके पास जाकर पूछने लगी, क्या हुआ माँ जी? तब उसे पता चला कि ये ब्राह्मण ब्राह्मणी हैं जो तीर्थ यात्रा से लौट रहे हैं। उनका गांव अभी दूर है, इसीलिए विश्राम करने के लिए पेड़ की छाया में बैठ गए। तब वह उनसे कहने लगी, हे ब्राह्मण देव, आप हमारे घर चलो। मेरी सास ने वैशाख मास का स्नान किया है, पूरे महीने सूर्य भगवान की पूजा की है, पीपल देवता की पूजा की है, पीपल देव को सींचा है। आप हमारे घर चलो, मेरी सास वैशाख स्नान का उद्यापन करना चाहती है। वे दोनों खुशी खुशी बहू के साथ चलने को तैयार हो गए। बहू उन दोनों को लेकर घर आ गई। ब्राह्मण ब्राह्मणी को खूब प्रेम से भोजन कराया गया, दक्षिणा दी गई और विदा किया। जैसे ही ब्राह्मण ब्राह्मणी को विदा करके वे लोग अपने घर के अंदर आए तो देखते क्या हैं, पूरे घर में अन्न धन के भंडारे भरे पड़े हैं। जहां तहां धन की ढेरियां लगी हैं, अन्न धन की ढेरियां लगी हैं, पूरा घर जगमग हो रहा था। अब वह अपनी बहू से कहने लगी, बहू, तुम्हारे कारण ही हमें पीपल देव का, वैशाख के देवता का आशीर्वाद मिल पाया है। तुम्हारे कारण ही हमारा वैशाख स्नान संपूर्ण हो पाया है। हम तो तुम्हारे जैसी बहू पाकर धन्य हो गए। तब बहू कहने लगी, नहीं नहीं सासू जी, आप ऐसा क्यों कह रही हैं? ये तो आपके किए पुण्यों का प्रताप है जो हमें भी आपके साथ वैशाख स्नान करने का, पीपल सींचने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। वैशाख के महीने में जो कोई सुबह उठकर गंगा स्नान करके सूर्य भगवान को जल देता है, पीपल देवता को सींचता है, वैशाख महात्म्य की कहानी को सुनता है, उसकी सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। अगर बाहर जाकर गंगा स्नान न कर सकें तो घर पर ही नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान करें। वैशाख के महीने में मात्र सात दिन जो कोई इस कहानी को सुन लेता है, उसकी सभी मनोकामनाएं भगवान पूरी करते हैं। बोलिए पीपल भगवान की जय, सूर्य भगवान की जय। हरे कृष्णा, राधे राधे।